राम राम दोस्तों, जय सीताराम, जय हनुमान, जय बागेश्वर धाम सरकार। दोस्तों, प्राचीन ज्ञान पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस video में हम आपको एक ऐसी चमत्कारी पत्ते के बारे में बताएंगे। दोस्तों, यदि आप उसको चबाकर खाएंगे, चूस कर खाएंगे या पकाकर खाएंगे तो दोस्तों आपको 110 सालों तक कोई भी बीमारी नहीं होगी। आप 110 सालों तक बिल्कुल निरोगी जीवन जिएंगे। दोस्तों, बुढ़ापा आपके आसपास भी नहीं आएगा और आपका शरीर सभी तरह की बीमारियों से बच जाएगा। आपके शरीर के अंदर सांड जैसी फौलादी ताकत आ जाएगी और दोस्तों आप अपना जीवन निरोगी बना देंगे। दोस्तों, आज की इस video में हम जिस पत्ते की बात करें या जिस पौधे की बात कर रहे हैं वो पेड़ है दोस्तों पीपल का, और हम पीपल के पत्ते की बात कर रहे हैं। दोस्तों, पीपल का पत्ता हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक चमत्कारी है। यह दिल के आकार का होता है तो दिल के रोगों के लिए तो एक चमत्कारी दवा की तरह काम करता है। और दोस्तों, एलोपैथी आयुर्वेद ने भी इस पत्ते की बहुत सारी दिल के लिए, दिल को मजबूत बनाने के लिए आयुर्वेदिक दवाई बनाई जाती है। तो आप समझ सकते हैं इस पीपल के पत्ते की अहमियत को। तो चलिए दोस्तों, आपको सबसे पहले बताते हैं इस पत्ते से होने वाले फायदों के बारे में, उसके बाद बताएंगे इसके खाने का सही तरीका, जिसको 100% लोग नहीं जानते तभी उनको पूरा फायदा नहीं मिलता। और अस्थमा रोग नहीं दोस्तों, अस्थमा यह सांस की समस्या से जुड़ी परेशानी होती है जिसमें फेफड़ों के रास्ते में सूजन और कसाव उत्पन्न हो जाता है। इससे गले में घरघराहट, सांस लेने में तकलीफ होने लगती है, जकड़न और खांसी होती है। दोस्तों, अस्थमा की समस्या में पीपल के पत्तों एक चमत्कारी रूप से काम करता है। एक वैज्ञानिक अध्ययन के अनुसार पीपल के पत्ते के अर्क में ऐसे विशेष गुण होते हैं जो अस्थमा पर बहुत अधिक प्रभावी असर दिखाते हैं और आपकी इस समस्या का बिल्कुल जड़ से इलाज करते हैं। दोस्तों, आप अपने पेट दर्द का आपने कभी ना कभी अनुभव तो किया ही होगा, लेकिन अगर आपके आसपास पीपल का पेड़ है तब आपको इससे पेट दर्द की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों पीपल के पत्ते में एंटी इंफ्लेमेटरी और दर्द निवारक गुण पाए जाते हैं। यदि आप इसके एक पत्ते को चबाकर खाएंगे तो आपका दर्द छूमंतर की तरह गायब हो जाएगा और आपके जो दर्द वाली जगह पर सूजन आ जाती है उसकी समस्या का भी इलाज हो जाएगा। और फटी एड़ियों से परेशान लोगों के लिए भी पीपल का पत्ता एक चमत्कारी दवा की तरह काम करता है। जितनी फ्रूट क्रीम में आज तक आपने प्रयोग की हुई होंगी, उनसे अधिक कारगर तरीके से पीपल का पत्ता काम करें। उसके लिए बस आपको क्या करना है, इस पीपल के पत्ते का पेस्ट बनाकर अपनी फटी एड़ियों पर लगाना है और फिर देखिए चमत्कार या इसकी छाल का प्रयोग भी कर सकते हैं, क्योंकि पीपल की छाल में एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं, जिस कारण इसे हम फ्रूट क्रीम की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं और जो पैरों के लिए एक बहुत अच्छी क्रीम की तरह काम करती है। बस आपको क्या करना है, उसको पीस करके उसका पाउडर करके पानी के साथ मिक्स करें, उस लेप को अपनी एड़ियों पर लगाए। और दोस्तों, आपको डायरिया की समस्या है। दोस्तों, डायरिया की स्थिति में इंसान बहुत थका थका सा महसूस करता है, क्योंकि डायरिया में पतले दस्त होने लगते हैं और दिन भर में तीन या इससे अधिक दस्त होना डायरिया के लक्षण माने जाते हैं। दोस्तों, इसके लिए भी पीपल की छाल एक चमत्कारी दवा है, क्योंकि पीपल की छाल में एंटी माइक्रोबियल गुण पाए जाते हैं। अगर पीपल की छाल का सेवन करेंगे तो इससे आपके डायरिया की समस्या दूर हो जाएगी। इसके लिए आपको करना क्या होगा, इसकी छाल को एक गिलास पानी में भिगोकर रखना होगा, उस पानी को पीना होगा। दोस्तों, दांतों के लिए पीपल के अनेक लाभ है। दोस्तों, पीपल के पत्तों के बने हुए तेल का यदि आप प्रयोग करते हैं तो इससे आपके दांत दर्द की समस्या दूर हो जाएगी और दांतों का कीड़ा भी बाहर निकल जाएगा, क्योंकि इनमें क्लाइड पाए जाते हैं, बायोएक्टिव योगी पाए जाते हैं, जो आपके दांतों के लिए बहुत अच्छे होते हैं और हृदय स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा होता है। दोस्तों, यदि आप अपने दिल को मजबूत करना चाहते हैं और दिल की हार्ट अटैक और हार्ट ब्लॉकेज जैसी समस्याओं का इलाज करना चाहते हैं और कोलेस्ट्रॉल की समस्या का इलाज करना चाहते हैं, आपके शरीर के खून को पतला करना चाहते या आपको बीपी की समस्या और बीपी को हाथों हाथ कंट्रोल करना चाहते हैं, दोस्तों, तब भी पीपल का पत्ता एक वरदान की तरह काम करेगा। और वैसे भी पीपल के पत्ते का जो आकार होता है वह हमारे दिल के आकार का होता है। भगवान ने इसको दिल का आकार का तभी बनाया है ताकि हम देखकर पहचान जाएं कि ये हमारे दिल के लिए ही औषधि है। दोस्तों, वैसे भी जिस चीज का आकार जिस तरह का होता है वह शरीर के अंग के लिए एक चमत्कारी रूप से काम करते हैं। दोस्तों, आपने पीपल के पत्ते को चबाकर खाना है या इसको उबाल कर खाएं और दोस्तों आपके दिल से जुड़ी बीमारियां दूर हो जाएंगी, क्योंकि यह स्ट्रेस को दूर करेगा, सूजन को दूर करेगा। इसके अंदर कार्डियो प्रोटेक्टिव गुण होते हैं जो हमारे हृदय को सुरक्षा प्रदान करते हैं। दोस्तों, आप इसका और भी अनेक बीमारियों में सेवन कर सकते हैं। यह लीवर के लिए भी एक चमत्कारी दवा है। यह खून को शुद्ध करने का काम करेगा, खून को साफ करने का काम करेंगे, खून को पतला करने का काम करेगा, जो आपके चेहरे पर ग्लो बढ़ाएगी और आपका चेहरा खिल जाएगा और आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज करता है। यह पीलिया रोग आंखों और त्वचा पर पीलेपन की आपको समस्या है, पीलेपन के यदि आपको लक्षण हैं तब भी आप पीपल के पत्ते का सेवन कीजिए और इससे आपकी यह समस्या दूर हो जाएगी।
दोस्तों, यदि आप diabetes से परेशान हैं, diabetes को कंट्रोल करना चाहते हैं, तो आपको पीपल के पत्तों का सेवन करना चाहिए, क्योंकि पीपल में ऐसे गुण होते हैं जो ब्लड ग्लूकोज के स्तर को काफी हद तक कम कर सकते हैं और सीरम इंसुलिन की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। इससे diabetes के जोखिम कम होता है। इससे आपकी त्वचा पर झुर्रियां नहीं पड़ती, आपकी त्वचा हमेशा खिली खिली रहती है और आपकी उम्र बढ़ने की प्रक्रिया रुक जाती है। दोस्तों, आपकी छाती में कितना भी पुराने से पुराना कफ जमा हो, बलगम को भी निकालने का काम करती है। तो देखा दोस्तों, कैसे कितना चमत्कारी है ये पीपल का पत्ता। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आपको इस पीपल के पत्ते का प्रयोग करना कैसे, आप पीपल के पत्ते का जूस बनाकर इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, आपको एक गिलास पानी में एक पीपल के पत्ते को भिगोकर रख दें और सुबह उस एक गिलास पानी के साथ उस पीपल के पत्ते को भी उबालकर उस पानी को पी जाना है। दोस्तों, अब पीपल के पत्ते को पीसकर इसका पेस्ट बनाकर भी जहां पर ऊपर से लगाने के लिए काम हो वहां पर इसका पेस्ट लगा सकते हैं या त्वचा पर जहां पर आपको झुर्रियां वहां पर लगा सकते हैं। दोस्तों, पीपल के पत्तियों को नीम की पत्तियों की तरह कच्चा भी चबाकर इस्तेमाल कर सकते हैं, यदि किसी भी तरीके से आप इसका इस्तेमाल कीजिए, लेकिन यदि आप इसको उबाल कर पिएंगे तो आपको सबसे अधिक फायदा होगा। दोस्तों, पीपल के पत्ते में protein, fibre, calcium, iron, manganese, copper, anti diabetic, anti inflammatory, antioxidants, antibacterial, anti amnesic गुणों से भरपूर होता है। इसलिए उबलने के बाद यह एक हेल्दी ड्रिंक बन जाता है। पीपल का पेड़ बहुत गुणकारी होता है। पीपल का फल, इसके पत्ते और पीपल के पेड़ की छाल सभी स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं। आयुर्वेद में कई स्वास्थ्य समस्याओं के लिए उपचार के लिए प्रयोग की जाने वाली औषधियों में पीपल के फल, पत्ते और छाल का प्रयोग किया जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इनमें विभिन्न औषधीय गुण पाए जाते हैं। आपने अक्सर लोगों को सुबह खाली पेट इनका सेवन करते देखा होगा। यहां तक कि त्वचा की कई समस्याओं को दूर करने के लिए इनका पेस्ट बनाकर भी लगाया जाता है। बहुत से लोग पीपल की पत्ते का सीधे तौर पर सेवन करते हैं, वहीं कुछ लोग इसके रस या अर्क का सेवन करते हैं। लेकिन क्या आपने कभी पीपल के पत्तों को उबालकर इसके पानी का सेवन किया है? हमें कमेंट करके जरूर बताएं। यह किडनी फंक्शन को ठीक रखने और स्वस्थ रखने में मदद करता है और यह फेफड़ों को स्वस्थ रखने और सांस संबंधी समस्याओं को रोकने में मदद करता है और मानसिक स्वास्थ्य में सुधार करने और ब्रेन फंक्शन को बेहतर बनाता है। यह मेमोरी पावर बढ़ाने में भी बहुत लाभकारी है और यह पाचन को दुरुस्त करने में लाभकारी है। पेट संबंधी समस्याएं जैसे पेट में गैस, कब्ज, अपच, ब्लोटिंग, उल्टी दस्त आदि से छुटकारा दिलाने में मदद करता है। यह शरीर को डिटॉक्स करने में मददगार है। यह शरीर और रक्त में मौजूद हानिकारक कणों और टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है और शुद्ध करता है।
पीपल के पत्तों का जूस डिटॉक्स ड्रिंक की तरह काम करता है। इसे पीने से खून साफ होता है। खून की अशुद्धता दूर हो जाने से स्किन प्रॉब्लम्स भी नहीं होती। पीपल के पत्तों का जूस पीने से चेहरे पर होने वाले पिंपल्स और दाग धब्बे भी दूर हो जाते हैं। पीपल के पत्ते फेफड़ों के लिए बहुत फायदेमंद हैं। पीपल के पत्तों का जूस फेफड़ों को डिटॉक्स कर उन्हें मजबूत बनाता है। यह जूस पीने से फेफड़ों की सूजन की परेशानी दूर हो जाती है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको इस आयुर्वेदिक कहानी से जरूर बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। दोस्तों, अगर आपको यह आयुर्वेदिक प्रसंग अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और इस video को लाइक भी जरूर करें और साथ ही इस video को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस कहानी से कुछ सीखने को मिल सके। और बजरंगबली के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जय जय बजरंगबली अवश्य लिखें। स्वस्थ रहे, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।